नमस्कार दोस्तों आप में से कई लोगों ने experience किया होगा कि कभी आप ब्रैंक के ब्रांच गए होगे और वहाँ पर आपको money withdraw करना होगा तो शायद कभी बोला गया होगा आपसे कि अभी रास्ते में पैसा है वो आ रहा है या फिर कभी आपने सुना होगा कि इतने रुपए के note खतम हो गए है currency chest के अंदर तो यह जो currency chest है वो काफी news में रहता है इन फाक्ट demonetization के समय इसका काफी important role था क्योंकि जो नए printed note से उसको currency chest के माध्यम से ही पूरे देश भर में फैलाए जाता है तो यहाँ पर अब क्या हुआ है कि वापस से यह currency chest news में आ गया है क्योंकि चंडीगड की access branch के अंदर एक security guard था मतबकि जिसकी जिम्मेदारी थी कि उसको रक्षा करे उसी ने ही यहाँ पर access bank के अंदर एक currency chest था जिसमें से यह पैसा चोरी कर लिया है यहाँ पर आप देख सकते हो guard please with 4 करोन रुपीज from access bank's office in चंडीगर तो यहाँ पर मैं आपको detail से बताऊँगा आपके मन में कई सवाल होंगे कि exactly role क्या होता है currency chest क्या भारत के अंदर कितने currency chest हैं पंजाब में इस समय क्या situation है currency chest को लेकर काफी कुछ जानने को है चली आगे बढ़ते हैं मैं हूँ अंकित अगरवाल और अपडेट के लिए आप मुझे follow कर सकते हैं Instagram Facebook और पर मेरे lecture की हर PDF आपको Facebook पर तो मिलेगी प्लस साथ में आप मेरा Telegram चैनल जॉइन कर सकते हैं by searching अंकित अगरवाल official और जैसा कि आपको पता है UPSC के एक्जाम साने वाले हैं अगर आप अपने preparation कर रहे हो 2021-22 stage जब भी तो आप हमारे course को जॉइन कर सकते हैं आप विज कर रहे हैं तो चंडीगड के अंदर जो सेक्टर 34 है वहाँ पर Axis Bank की ब्रांच है जिसमें से 4.04 करोन रुपीज एक private security guard के दोरा यहाँ पर चोरी कर लिया गया है और चंडीगड में ऐसा पहला मामला सामने आया है कि इतना बड़ा amount किसी bank से डारेक्ली यहाँ पर चोरी किय गई थी लेकिन इस तरह से directly bank के अंदर से किसी guard के दोरा चार करोन से भी जादा रुपे निकालना यह पहली बार सामने आ रहा है तो चलिए इसके बारे में मैं आपको आगे और बताऊंगा guard का इस समय क्या situation है लेकिन यहाँ पर यह जो currency chest है यह exactly होता क्या है देखेगा अक सारी चीजें in fact जो ATM हो गया ATM में जो पैसा जाता है यह जितनी भी चीजें है वो basically currency chest के माध्यम से किया जाता है मतब देश भर में आपको बहुत सारे currency chest मिलेंगे जो की यह जो पैसा है उसका distribution करते रहते हैं तो यहाँ पर यह currency chest ऐसा नहीं है कि कोई अलग से building होती है RBI की यह किसी bank के branch के अंदर ही आपको देखने को मिलेगा usually आपने देखा होगा कि branches के अंदर ज्यादा तर जो security room होता है जो locker room टाइप का होता है जहां पर currency और इस तरह की चीजें proper रखी रहती है जिसको strong room के नाम से भी आप जानते होंगे तो वो strong room के अंदर ही एक premise होता है समय समय पर जो RBI के representatives होते हैं वो currency chest में आते हैं मतलब कि उस bank के branch में आते हैं और currency chest में जाकर देखते रहते हैं time to time कि सब कुछ सुरक्षित है क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है तो यहां पर जो पैसा अब आपको समझना है यहां पर यह strong room हो गया जहां पर bank का कोई branch है जैसे कि Axis bank का यह था तो यह strong room है strong room belong करता है bank को लेकिन इसी strong room के अंदर एक जगा होता है जहां पर currency chest होता है मतलब वो इसमें जो पैसा रखा होगा वो RBI को belong करेगा और इस currency chest के बाहर जो पैसा रखा है strong room के अंदर वो आपका bank का होता है तो आपको समझ में आ गई होगी तो यह जो sector 34 Axis bank का जो ब्रांच है यहाँ पर जो 4 करोण रुपए चोरी हुए है वो आपका RBI की property है मतलब कि वो currency chest से चोरी हुआ है strong room के अंदर था लेकिन यह RBI की property है तो अब यहाँ पर question आता है कि यह जो चोरी हुई है उसकी भरपाई कौन करेगा क्या अब RBI को ही loss ज इतनी जिम्यदारी है इसकी security की मतलब मैंने क्या बोला कि यह currency chest से कितना रुपए निकलेगा बाहर जाएगा आएगा वो सारा decision RBI लेती है क्योंकि इसके अंदर पैसा RBI का है लेकिन इसकी security हर एक चीज की जिम्यदारी जिस bank के branch में होता है उस bank की होती है और क्योंकि यह 4 क पर उस bank के branch को ही यह जो loss है वो जहिलना पड़ेगा तो यह security arrangement है chest का वो कैसे देखा जाता है basically जो bank के branch के अंदर जो chest रखा हुआ है जो chest खुला हुआ है RBI का उनहीं की जिम्यदारी होती है कि security को अच्छे से ध्यान में रखे और RBI क्या करती है कि उसका जो reimbursement है वो कर देत है मतलब कि जो भी bank उसके ऊपर खर्चा करती है security चाहिए वहाँ पर लोग रखने पड़ेंगे इसके लावा transportation का cost होता है मतलब कि उस chest से अगर किसी दूसरे bank को पैसा भेजना है तो वो सारी चीजें वही bank करता है लेकिन उसका transportation cost जितना भी security की जिम्यदारी है ultimately उस bank को दे security की वो पंजाब police personnel को दे रखी थी तो एक बड़ी बात है पंजाब police personnel को दे रखी थी लेकिन याद रखेगा ये जो guard है जिसने चोरी की है वो private security guard है ठीक है ये पंजाब personal police का नहीं है यहाँ पर basically क्या है कि bank चाहता था कि दोनों तरफ से cross check हो सके मतलब कि उस bank का security है वो ए एक personal चोरी ना करें दूसरा उसके ओपर ध्यान रखा रहा है इसलिए cross check करने के लिए private security guard और पंजाब police personnel दोनों को यहाँ पर दिया हुआ था next यहाँ पर question आता है कि यह जो चंडीगड की अगर हम बात करें तो अक्सर आप tri city के बारे में सुनते होंगे चंडीगड, पंचुकला, मोहाली तो यह तीनों जो tri city है अगर हम देखें तो यहाँ पर 13 से 14 currency chest आपको मिलेंगे बैंक के branches तो बहुत सारे बैंक हैं लेकिन currency chest 13 से 14 देखने को मिलता है, कुछ currency chest यहाँ पर government के branches में है, government bank के branches में है, कुछ private bank के branches में है, इसके अलावा यहाँ पर कुछ currency chest ऐसे होते हैं जो कि वही बैंक उसका फायदा उठाती है, कहने का मतलब है कि कोई bank का branch है जिसके उपलब्द करा देती है, तो उस currency chest से जो भी पैसा निकलेगा, आएगा जाएगा, वो सिर्फ वही bank का ही अपना use में आ जाएगा, लेकिन कई सारे bank ऐसे होते हैं, जिनके पास सुविधा नहीं होती है, यहाँ पतलब उनके bank के branches हैं, लेकिन उनके पास सुविधा नहीं है क कि इस तरह का currency chest प्रोवाइड कर सकें, इसलिए वो दूसरे bank के उपर depend होते हैं, और इसलिए currency chest क्या करता है, वहाँ से पैसा उनको transfer करता रहता है, अब अगर हम बात करें present के case में, तो यहाँ पर जिस guard का नाम है, यह सुनिल कुमार, और यह private security, मैंने बताया ना, MSF security agency, उस In fact, मैं जब इसके बारे में search कर रहा था, तो पता चला काफी lavish life जीता था यह, मतलब I don't know, बट जो भी है, यह अभी तक मिला नहीं है, absconding है, जब मैं यह video record कर रहा हूँ, तो यह पुरा था मामला Punjab के बारे में, लेकिन लास्ट में आपके मन में लगतार एक सवाल आ रह पर, तो basically अगर आप देखोगे, तो यह जितने भी printing press हैं, coins हैं, वो जहां से production होता है जब, तो वो RBI के offices पहुंच जाते हैं, देश भर में अगर आप देखोगे, तो मुझे जहां तक 31 मैंने पढ़ा था, तो 31 offices हैं RBI के पूरे देश भर के अंदर, और पहले यह printing press से RBI के offices आएंगे, फिर RBI offices से यह जाते हैं, currency chest के अंदर, और मैंने आपको बता ही दिया, currency chest क्या होता है, वो अलग-अलग बैंकों को जो भी requirement होती है, जितना भी उनको चाहिए होता है, ATM में पैसा होगे, जो भी requirement है currency का, वो आपका यहीं से आता है, और देश में इस समय, इस समय हैं, देश के अंदर, आपको मिलेगा, और इसके दाबा, coin depot भी होते हैं, मतलब कि यह तो सिर्फ currency हो गया, जो notes हो गया, उसके बारे में, coins के लिए भी अलग-अलग छोट-छोट-छोट-चोट depot है, वो भी bank के branches में ही देखने को मिलता है, तो उसकी भी संक्या 3,700 से यहां पर क्या होता है कि कुछ press ऐसे हैं, जो कि RBI के दोरा own किये जाते है, RBI उसको regulate करता है, और कुछ ऐसे हैं कि जो Central Bank उसको control करती है, ठीक है, तो यहां पर आपको बताना है, चार option में से, कि कौन सा आपका Central Government control नहीं करती है, ठीक है, इसमें से कौन सा Central Bank control नहीं करती है, दिवास आपको पता होगा, यह आपको मद्व परदेश में मिलेगा, सलबोनी, यह वेस्ट वेंगॉल में है, सुरू करनाट का आपको पता ही है, ठीक है, तो यहां पर इसका right answer आप बताईए मुझे, आपको पता ही है, मैं इसका right answer आप अपने Instagram पर तो डालूंगा ही Stories में अगर आप वहां पर नहीं हो, कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी आप इसका right answer ले सकते हैं, मैं कई सारे MCQs यहां पर डालता रहता हैं, Stories के form में, आप जाकर play कर सकते हो, अगर आप उससे economy पढ़ना चाहते हैं, कोई भी course purchase करना चाहते हैं, study IQ आप पर जा सकते हैं, I hope कि यही वीडियो आपको पसंद आया होगा, मिलता है आपसे next time, till then, thank you very much, see you soon.